Hello friends, welcome to Shikha Kanwar blogs. तो फाइनली animal movie release हो गई है और उसमें स्टार कर रहे रणबीर कपूर, बॉबी देओल, अनिल कपूर और रश्मिका मंदाना। तो हम इसमें बात करेंगे इसके प्रोज और कॉन्स की कि आप ये डिसाइड कर सके कि आपको ये मूवी देखनी चाहिए या नहीं देखनी चाहिए। तो बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। एनुअल स्टोरी की बात करें तो ये पूरी स्टोरी फोकस्ड करती है रणबीर कपूर पर, इवॉल्व करती है अनिल कपूर पर और इसमें हमें अच्छी फादर सन कन्फ्लिक्ट देखने को मिलेगी। मूवी की स्टोरी बहुत ही सिंपल है। इसमें हमें फादर सन कन्फ्लिक्ट देखने को मिलता है और परिवार में होने वाली आपसी दुश्मनी देखने को मिलती है, लेकिन दिखाने का तरीका बहुत ही गजब। यहाँ तारीफ होगी संदीप रेड्डी वांगा की। यह उनकी तीसरी मूवी है। पहली मूवी है अर्जुन रेड्डी और दूसरी मूवी उसकी रीमेक कबीर सिंह और थर्ड मूवी है यह animal. मूवी में जो एक बात मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई, मूवी बहुत ही ग्राउंडेड है। मूवी एक्सेप्ट करती है कि जो अपना जो हीरो है वो कोई सुपर हीरो नहीं है, वो भी एक इंसान है, उसे भी चोट लगती है, नुकसान होता है, ना कि दूसरी मूवीज़ की तरह कि हीरो को गोली लग रही है और वहाँ पे हीरो को कुछ नहीं होता। मूवी का जो फर्स्ट हाफ है वो बहुत ही ज़्यादा बवाल है। मूवी के फर्स्ट हाफ में जो आप देखेंगे ना ही कभी आपने देखा होगा ना ही उम्मीद की हो। सेकंड हाफ थोड़ा लो जाता है as compare to first half, लेकिन एंटरटेनमेंट में कोई कमी नहीं होगी। मूवी में सबकी परफॉर्मेंस दोस्तों बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है, सबने नेचुरल काम किया है। रश्मिका मंदाना, अनिल कपूर और जो भी एक्टर जिन्होंने परफॉर्मेंस किया है, लेकिन आउटस्टैंड करते हैं रणबीर कपूर और बॉबी देओल। बॉबी देओल पर हम बाद में बात करेंगे, पहले बात करते हैं रणबीर कपूर की। रणबीर कपूर ने फैबुलस काम किया है, उनकी परफॉर्मेंस बेस्ट है। हर जगह वह दूसरे एक्टर को डोमिनेट कर देते हैं। जब वो स्क्रीन पर रहते हैं और पूरी फिल्म में वह कहीं भी गायब नहीं होते, हर टाइम आपको वह स्क्रीन पर नजर आएंगे और जितनी देर वह नजर आते हैं आप, आप उन्हीं को देखना चाहेंगे। इस लेवल की उन्होंने परफॉर्मेंस दी है। मूवी में जो एक्शन है वो बहुत अच्छा है। इंटरवल से पहले की लड़ाई आपको बहुत मज़ा देगी। इस लेवल पर गोलीबारी होती है कि आपको लगेगा कि अब थिएटर फट जाएगा। उसके बाद एक्शन थोड़ा मिस करेंगे आप सेकंड हाफ में, लेकिन सारा फोकस स्टोरी पर चला जाता है, जो कि बहुत अच्छी बात है। संदीप वंगा रेड्डी ने जो वायलेंस की बात की थी वो वायलेंस बिल्कुल डिलीवर कर, और सेकंड हाफ में जितना भी वायलेंस देखने को मिलेगा उससे आप खुश होंगे। अब बात करते हैं इसके कॉन्स की। इस मूवी का एक ही कॉन है, वह है बॉबी देओल। बॉबी देओल को इस मूवी में जिस तरीके से इंट्रोड्यूस करवाया जाता है वह उन्हें इस मूवी में सबसे वायलेंट करैक्टर बना देता है।
लेकिन फिर बाद में पता नहीं क्यों बॉबी देओल को स्क्रीन टाइम नहीं दिया जाता है और प्रॉपर एंडिंग भी नहीं मिलती उनके करेक्टर को तो मुझे लगा उनके इस करेक्टर के हिसाब से वो जस्टिफाई नहीं था। मूवी ए सर्टिफाइड है तो थोड़ा फैमिली के साथ दिक्कत हो सकती है मतलब कि मम्मी पापा के साथ देखेंगे तो थोड़ा ऑकवर्ड मोमेंट हो जाएगा। और अगर अंडरस्टैंडिंग अच्छी है तो बिल्कुल लेकर जाओ मम्मी पापा को और साथ देखो, अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। बहुत कुछ फैमिली रिलेशन के बारे में इस मूवी में बात की गई है और एंड में आपके लिए सरप्राइज है। मूवी पूरी देखना, मिस मत करना। ओवरऑल मूवी ज़बरदस्त है। और दोस्तों, अगर आपने ये मूवी नहीं देखी है तो कुछ नहीं देखा। इस तरह की मूवी सालों में एक बार बनती है और बिल्कुल इसे मिस मत करना। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें और कमेंट में बताना कि animal मूवी कैसी लगी।